अचारिश्री विद्या सागर जी महराज के समाधी मरन की सूचना के बाद जिन शर्णम तीर्थ में चल रहे पंच कल्यानक महुतसव को आज के लिए रोग दिया गया अठारा फर्वरी को तीर्थ धाम पर शोक सभा आयोजित हुई डोंगरगर इस्थित श्री चंदिगरी तीर्थ में हुई आचारिश्री विद्या सागर जी महराज की समाधी के बाद जिन शर्णम तीर्थ में आयोजित हो रहे पंच कल्यानक पतिष्ठा महुतसव की गदि विधियों को आज के लिए इस्थगित कर दिया गया और 18 फरवरी को जिन शर्णम तीर्थधाम में एक शोक सभा का योजन किया गया शोक सभा में आचारिश्री पुलक सागर जी महराज ने भकतों को समबोधित करते होए कहा कि आचारिश्री विधिया सागर जी महराज ने आज स्वर्गा रोहन किया है और अब आचारी श्री स्वर्ग लोग से हमें अपना आशिरवाद देंगे वहीं आचारी श्री ने 18 फरवरी को तीर्थ धाम में होने वाले जन्म कल्यानक की गदी विदियो को ने इस फरवरी के लिए इस थगित करने की भी सूचना दी आप सोच रहे होंगे हम इतने दूर से जन्म कल्यानक देखने आए कोई बात नहीं कल करेंगे कल होगा प्रभू का जन्म कल भगवान अवतरित होंगे इस धरती पर आज हम सुद्धान जली रखेंगे हम अपनी प्राथना ये रखेंगे मैं चाहूंगा कि कल तक जो हमारे नैनों में थे एक पल में तश्वीर में आ गए आचारिश्री पुलक सागर जी महाराज से मिले संबूधन के बाद उपस्थित भक्तों ने समाधिस्ता आचारिश्री विद्या सागर जी महाराज की शोग सभा में सहभागिता करते हुए गुरूबर के चित्र के समक्ष पुश परपित किये जैन फोकस के लिए जिन शर्णम तीर्थ महाराज से ब्यूर रिपोर्ट